Hello everyone, this is Kanishka, welcome back to my channel. आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं Adaptive expectation और Rational Expectation में क्या डिफरेंस होता है। तो यहाँ पे हमने वर्ड देखा एक्सपेक्टेशन। अब एक्सपेक्टेशन इकोनॉमिक्स में क्या है कि हम फ्यूचर एक्सपेक्ट कर रहे हैं, हम प्रेडिक्ट कर रहे हैं, जो भी फ्यूचर में होने वाला है वो हम पहले से ही एंटिसिपेट कर लेते हैं। तो अब देखते हैं Adaptive और रैशनल में क्या डिफरेंस है। Rational adaptive expectation, adaptive expectation क्या है? ये थ्योरी बताती है कि हम फ्यूचर आउटकम को पहले से ही प्रिडिक्ट कर लेते हैं अपने पास्ट इवेंट को देख के। This theory gives importance to the past event in predicting future outcome. हम अपने फ्यूचर को प्रिडिक्ट कर लेते हैं पास्ट इवेंट देख के। एग्जाम्पल से देखेंगे अभी। तो लोग प्रिडिक्ट कर लेते हैं पास्ट इवेंट पे कैसे। अगर हम एग्जाम्पल लें, अगर इन्फ्लेशन हम देख रहे हैं हर साल बढ़ रहा है दो परसेंट से, हर साल इन्फ्लेशन बढ़ जाता है दो परसेंट से, तो लोग ये प्रिडिक्ट कर लेंगे इस साल भी इन्फ्लेशन बढ़ेगा दो परसेंट से। तो ये हो गई एक्सपेक्ट Adaptive expectation, जहाँ पे हमने देखा कि हर साल इन्फ्लेशन दो परसेंट से बढ़ रहा है। हमने एक पास्ट बेसिस पे जो हमारा पास्ट इवेंट हो चुके हैं उस पे हमें हमने एक पैटर्न बनाया कि हर साल ऐसा हो रहा है तो इस साल भी ऐसा ही होगा। तो हमने अगर पास्ट इवेंट पे एक पैटर्न बना के एक्सपेक्ट करा है कि इस साल भी ऐसा ही होने वाला है, तो वो बोलते हैं Adaptive expectation को। हम पास्ट इवेंट से फ्यूचर को देख रहे हैं। तो future is in the continuation of past. हमारा जो फ्यूचर है वो पास्ट के कंटिन्यूएशन में ही चलेगा, क्योंकि हम पास्ट इवेंट को देख के ही फ्यूचर प्रिडिक्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पे हो गया जैसा पास्ट रहा वैसा ही फ्यूचर रहने वाला है। तो अगर इन्फ्लेशन पास्ट में भी दो परसेंट बढ़ रहा है तो फ्यूचर में भी दो परसेंट बढ़ेगा। तो future is in the continuation of past. इसको हम बैकवर्ड लुकिंग अप्रोच बोलते हैं। बैकवर्ड लुकिंग क्यों बोलते हैं? क्योंकि हम इसमें पास्ट इवेंट्स को देख के अपनी फ्यूचर प्रेडिक्ट कर रहे हैं, तो बैकवर्ड हम जा रहे हैं, पास्ट इवेंट को देख के फ्यूचर प्रेडिक्ट कर रहे हैं, तो बैकवर्ड वर्किंग अप्रोच हो गई है। अब यहाँ पे लोग एग्जैक्टली प्रिडिक्ट नहीं कर पाते कि क्या होने वाला है, बट उनको एक आइडिया हो जाता है कि ऐसा कुछ होने वाला है। तो यहाँ पे Policy Effectiveness का केस अभी हम देखते हैं एग्जाम्पल से क्या होता है Policy Effectiveness. अब देखते हैं शॉर्ट रन के केस में। अब शॉर्ट रन में क्या होगा, लोग प्रिडिक्ट नहीं कर पाएंगे। आ, जैसे कि अभी एग्जाम्पल देखेंगे, पर लॉन्ग रन में लोग प्रिडिक्ट कर लेंगे क्योंकि उनके पास एक पैटर्न हो जाएगा। अब अगर हम एग्जाम्पल देखें, इन्फ्लेशन इसी साल इसी साल से स्टार्ट किया है गवर्नमेंट ने, सिर्फ इन्फ्लेशन इसी साल लगाया है दो परसेंट का, तो हम पैटर्न तो प्रिडिक्ट नहीं कर पाए, इसकी कोई पास्ट इन्फॉर्मेशन तो हमारे पास थी नहीं, तो हम फ्यूचर कैसे प्रिडिक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे शॉर्ट रन में जो होगा हम प्रिडिक्ट नहीं कर पाएंगे क्योंकि हमारे पास कोई पास्ट इन्फॉर्मेशन है ही नहीं उस केस के बारे में।
पर लॉन्ग रन में हम एक पैटर्न बना लेंगे कि हर साल गवर्नमेंट ऐसा इन्फ्लेशन कर रही है तो इस साल भी करने वाली है। तो यहाँ पे हम पास्ट बेसिस पे एक पैटर्न बना के इंफॉर्मेशन प्रिडिक्ट कर लेते हैं, उसी को हम बोलते हैं Adaptive expectation, जब हम लॉन्ग रन में प्रिडिक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे शॉर्ट रन में तो प्रिडिक्ट नहीं कर पाए, तो हम एग्जाम्पल देखते हैं। अगर गवर्नमेंट प्राइजेस बढ़ा रही है, इन्फ्लेशन बढ़ा रही है, मतलब प्राइजेस बढ़ा रही है, तो फर्स्ट ईयर में अगर पहले ही साल गवर्नमेंट ने प्राइजेस बढ़ाए तो लोगों को पता नहीं चला, लोगों को ने एंटिसिपेट नहीं किया पहले से, क्योंकि इसके पास इंफॉर्मेशन तो कुछ थी नहीं। तो यहाँ पे जो वर्कर्स थे उन्होंने अपनी वेजेस को कांस्टेंट ही रखा। अगर प्राइजेस बढ़ते हैं तो वर्कर्स फिर क्या करेंगे? अगर वर्कर्स को पता हो कि आगे आने वाले प्राइजेस बढ़ने वाले हैं, महंगाई बढ़ने वाली है, तो वो वेजेस की और डिमांड करेंगे कि हमें और वेजेस दो, हमारी इनकम बढ़े तभी तो हम डिमांड कर पाएंगे। तो यहाँ पे फर्स्ट ईयर में तो लोगों को पता ही नहीं चला, लोगों ने प्रिडिक्ट ही नहीं कर पाए क्योंकि ऐसा होने वाला है, क्योंकि उनके पास पास्ट इन्फॉर्मेशन कुछ थी ही नहीं। ये जो गवर्नमेंट ने जो भी पॉलिसी लगाई है वो पहले ही साल लगाई है, तो यहाँ पे पहले ही साल लगाने से जो पॉलिसी होगी उसका इफेक्ट दिखेगा, क्योंकि यहाँ पे वर्कर्स को पता नहीं चलेगा, तो वर्कर्स अपनी वेजेस को कांस्टेंट ही रखेंगे। अब दूसरा साल आया, दूसरे साल में भी लोगों ने प्रिडिक्ट नहीं किया कि ऐसा होने वाला है, क्योंकि पास्ट इन्फॉर्मेशन थी नहीं, सिर्फ एक साल की थी, कोई पैटर्न नहीं बन रहा था। तो यहाँ पे फिर से वही हुआ कि लोगों ने प्रेडिक्ट नहीं करा और वर्कर्स ने वेजेस नहीं बढ़वाई, वर्कर्स की वेजेस उतनी ही उतनी है। फिर लॉन्ग रन में आते आते क्या हुआ, थर्ड ईयर में, फोर्थ ईयर में ऐसा एक पैटर्न बनने लगा, तो लोगों ने प्रिडिक्ट कर लिया कि ऐसा हर साल हो रहा है तो इस साल भी होगा, अगर गवर्नमेंट प्राइजेस हर साल बढ़ा रही है तो इस साल भी बढ़ाएगी। तो लोग यहाँ पे प्रिडिक्ट कर लेंगे कि हमारे जो फ्यूचर में प्राइजेस हैं वो बढ़ने वाले हैं, तो फिर यहाँ पे लोग वेजेस की डिमांड करेंगे, जो वर्कर्स हैं वो, क्योंकि उनको पता है प्राइजेस बढ़ने वाले हैं। अब फ्यूचर में अगर प्राइजेस बढ़ने वाले हैं तो उनके पास अगर इनकम ज़्यादा आएगी तभी तो वो डिमांड अपनी फुलफिल कर पाएंगे। तो यहाँ पे वर्कर्स को जैसे ही पता चलता है कि प्राइजेस बढ़ने वाले हैं, वो फिर वेजेस की डिमांड करना स्टार्ट कर देते हैं। <coughs> तो यहाँ पे अगर लोगों को पता ही चल गया कि प्राइसेस बढ़ेंगे तो वो वेजेस की डिमांड करना शुरू कर देंगे। तो शॉर्ट रन में तो पॉलिसी को प्रेडिक्ट नहीं कर पाते लोग, पर लॉन्ग रन में जाते जाते उनके पास एक पैटर्न आ जाता है पास्ट इन्फॉर्मेशन के बेसिस पे कि ऐसा हर साल हो रहा है तो इस साल भी होगा, तो लोग प्रिडिक्ट कर लेते हैं इस साल भी होने वाला है ऐसा कुछ। तो लोग एग्जैक्टली प्रिडिक्ट नहीं कर पाते, पर उनके पास कोई आइडिया होता है कि ऐसा कुछ होने वाला है। अब यहाँ पे फर्स्ट ईयर अगर हम देखते हैं, प्राइसेस बढ़ाने से वर्कर्स पे कोई फ़र्क नहीं पड़ा, उनको पता ही नहीं चला कि ऐसी कोई पॉलिसी आई है, प्राइसेस बढ़ चुके हैं। सेकेंड ईयर में भी ऐसे ही हुआ, लोगों को पता नहीं चला कि प्राइसेस बढ़ चुके हैं, ऐसी कोई पॉलिसी आ चुकी है। तो यहाँ पे Policy effectiveness का केस आता है। गवर्नमेंट ने जो भी पॉलिसी लगाई है, चाहे वो मॉनेटरी पॉलिसी हो चाहे वो फिस्कल पॉलिसी हो, यही यही दो पॉलिसी होती है जो गवर्नमेंट लगाती हैं तो इन इकोनॉमी को मेंटेन करने के लिए।
तो यहाँ पे Policy Effectiveness का केस आता है, क्योंकि पॉलिसी जो भी गवर्नमेंट ने लगाई उसका इफेक्ट इकोनॉमी में दिखता है। तो जिस भी पर्पज़ के लिए लगाई वो इफेक्ट इकोनॉमी में दिखेगा, पर लॉन्ग रन में जाते जाते लोग प्रेडिक्ट कर लेंगे क्योंकि उनके पास एक पैटर्न आ जाएगा। तो यही होती है Adaptive expectation. अब चलते हैं Rational Expectation पे। तो Rational Expectation की शॉर्ट फॉर्म होती है रेटेक्स। रेटेक्स वर्ड कहाँ से आया? रैशनल का R A T and expectation का ई एक्स, तो रेटेक्स बन गया Rational Expectation. ये वर्ड जो था Rational Expectation या इसकी डेफिनेशन जो थी, फर्स्ट प्रोपाउंड किसने की थी? जॉन जॉन एफ मुथ ने। तो जॉन एफ मुथ थे 1961 में जिन्होंने Rational Expectation का कंसेप्ट दिया। इन्होंने बोला कि लोग रैशनली डिसीजन मेकिंग करते हैं। अब लोग Adaptive expectation से नहीं चलते, लोग रैशनली सोचते हैं। लोग बहुत समझदार हैं एंड वो बहुत समझदारी से प्रिडिक्ट करते हैं कि आगे क्या होने वाला है। तो यहाँ पे जो लोग हैं वो प्रिडिक्ट करते हैं on the basis of past event. ये तो हो गया Adaptive expectation की पास्ट इवेंट पे प्रिडिक्ट कर रहे हैं। पर Rational Expectation में अगर लोग रैशनली सोचें तो उनके पास करंट सिचुएशन भी होगी। एग्जाम्पल से भी समझेंगे अभी। तो यहाँ पे Rational Expectation में बोला जाता है कि लोग प्रिडिक्ट कर लेंगे on the basis of past event plus current situation जो भी उनके पास है। एग्जाम्पल देखते हैं, अगर इन्फ्लेशन बढ़ रहा है हर साल दो परसेंट से, हर साल दो परसेंट इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, तो ये प्रेडिक्ट कर लिया गया है कि इस साल भी दो परसेंट से इन्फ्लेशन बढ़ेगा। अब ये तो Adaptive expectation हो गई कि हमने पार्ट पास्ट बेसिस पे अपना एक पैटर्न बनाया एंड उससे फ्यूचर प्रेडिक्ट कर लिया। पर यहाँ पे हमारे पास क्या है Rational Expectation में, एक चीज़ और ऐड हुई है, वो क्या है? करंट इन्फॉर्मेशन। तो हम देखेंगे इस साल जैसे ही कोविड हिट करा है, हमने एग्जांपल ले लिया एक साल, इस साल कोविड आया है, तो यहाँ पे करंट इन्फॉर्मेशन हो गई कि कोविड तो करंटली आया है। तो यहाँ पे लोगों के पास पास्ट इवेंट के साथ साथ पास्ट इवेंट का जो पैटर्न बनाते हैं वो उसके साथ साथ करंट सिचुएशन को भी लेके चलते हैं। तो लोग सोचेंगे इस साल तो कोविड आया है, तो लोगों ने ये प्रिडिक्ट कर लिया इन्फ्लेशन दो परसेंट से नहीं तीन या चार परसेंट से बढ़ेगा, तो लोग प्राइसेस थोड़े और ज़्यादा बढ़ेंगे। तो लोगों ने ये प्रिडिक्शन लगा लिया। अब ये एक्चुअल प्रिडिक्शन है कि अगर हम रैशनली देखें तो हम करंट सिचुएशन भी अपनी देख के ही चलेंगे, पास्ट इवेंट्स के पैटर्न बना के प्लस करंट सिचुएशन देखें तो वो रैशनली एक्सपेक्टेशन होती है। अब यहाँ पे लोग प्रिडिक्ट कर रहे थे कि दो साल से इन्फ्लेशन बढ़ता है तो हर बार दो परसेंट से इन्फ्लेशन बढ़ता है बढ़ता है तो इस साल भी दो परसेंट से ही बढ़ेगा। पर ये तो Adaptive expectation हो गई। रैशनल कब हुई है? जब लोगों ने देखा कि इस साल तो कोविड आया है तो इस साल इन्फ्लेशन और ज़्यादा भी बढ़ सकता है। इसको हम फॉरवर्ड लुकिंग अप्रोच बोलते हैं क्योंकि यहाँ पे हम करंट बेसिस के इंफॉर्मेशन भी ले रहे हैं, तो ये फॉरवर्ड लुकिंग अप्रोच बोली जाती है।
इस अप्रोच में कोई भी एरर आ सकता है, हमारी जो फॉरकास्टिंग है उसमें कोई भी छोटा छोटा मोटा एरर आ सकता है रैंडम बेसिस पे। रैंडम बेसिस मतलब टेम्पररी एरर आ सकता है। तो शॉर्ट रन में तो यहाँ पे एरर आ सकता है, पर लॉन्ग रन में जाके लोग करेक्टली प्रिडिक्ट कर लेते हैं। अब शॉर्ट रन में एरर कैसा आएगा, यहाँ पे तीन से चार परसेंट एक अंदाज़ा लिया है इतना, इसके बीच में कोई भी नंबर हो सकता है। तो यहाँ पे छोटा मोटा एरर शॉर्ट रन में आ सकता है, पर लॉन्ग रन में लोग एक्चुअली प्रिडिक्ट कर लेंगे कि होने क्या वाला है। तो यहाँ पे जो लोग प्रिडिक्ट कर रहे हैं, बिल्कुल एग्जैक्टली प्रिडिक्ट कर रहे हैं गवर्नमेंट की पॉलिसी को। तो यहाँ पे जो गवर्नमेंट पॉलिसी लगाएगी, चाहे वो मॉनेटरी पॉलिसी हो चाहे वो फिस्कल पॉलिसी हो, कोई भी पॉलिसी अगर इकोनॉमी को स्टेबल करने के लिए गवर्नमेंट लगाएगी तो उसका इफेक्ट हमें नहीं दिखेगा, क्योंकि लोगों को पता चल जाएगा पहले ही। तो पॉलिसी यहाँ पे क्या हो गई, इनइफेक्टिव हो गई। तो ये Rational Expectation के केस में policy ineffectiveness का केस आता है। एग्जाम्पल से देखते हैं, अगर गवर्नमेंट प्राइजेज इंक्रीज कर रही है, गवर्नमेंट प्राइजेज इंक्रीज कर रही है और उसका ऑब्जेक्टिव है गवर्नमेंट का कि अगर हम प्राइजेज इंक्रीज करेंगे तो इकोनॉमी में एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगी, इकोनॉमी में एम्प्लॉयमेंट बढ़ाने के लिए प्राइजेस को इंक्रीज करा जा रहा है। अब यहाँ पे प्राइजेज इंक्रीज होने से एम्प्लॉयमेंट कैसे बढ़ेगी? अगर प्राइजेज इंक्रीज होंगे तो सप्लाई इंक्रीज होगी, सप्लाई इंक्रीज होगी तो सेल्स भी बढ़ेगी, सेल्स बढ़ेगी तो लोगों की जो वर्कर्स हैं उनकी इनकम बढ़ाई जाएगी, वर्कर्स की इनकम बढ़ाई जाएगी, सेल्स बढ़ गई तो हमारे पास जो लेबर है उसकी कमी हो जाएगी, तो प्रोड्यूसर जो है वो लेबर की डिमांड करेंगे, तो ऐसे ही एम्प्लॉयमेंट बढ़ जाएगी। तो गवर्नमेंट का ये ऑब्जेक्टिव है कि प्राइजेस बढ़ाने से हम एम्प्लॉयमेंट बढ़ाना चाहते हैं, तो हम प्राइजेस इसलिए बढ़ा रहे हैं। पर लोगों ने ये प्रिडिक्ट कर लिया कि आने वाले फ्यूचर में प्राइजेस बढ़ने वाले हैं, लोग प्रिडिक्ट कर लेंगे on the basis of past event and plus on the basis of current information जो भी उनके पास अवेलेबल है। तो यहाँ पे जो एग्जिस्टिंग लेबर थी, जो पहले से ही प्रोड्यूसर के पास लेबर लगी हुई थी, उसने डिमांड कर दी जी वेजेस हमारी बढ़ा दो क्योंकि फ्यूचर में प्राइसेस बढ़ने वाले हैं, इसलिए अभी हमारी वेजेस बढ़ा दो। अब फ्यूचर में प्राइसेस बढ़ेंगे तो हमें अपनी महंगाई को फुलफिल करने के लिए डिमांड को भी करना पड़ेगा ना, तो डिमांड की ज़्यादा पैसे अब हम हमें देने पड़ेंगे, जो भी हम कंजप्शन करेंगे उसके हमें ज़्यादा पैसे पे करने पड़ेंगे, तो हमारी वेजेस बढ़ा दो। तो एग्जिस्टिंग लेबर की ही वेजेस बढ़ा दी गई। अगर प्रोड्यूसर एग्जिस्टिंग लेबर की वेजेस बढ़ा देते हैं तो वो कोई भी एम्प्लॉयमेंट और करेंगे ही नहीं, क्योंकि अगर प्रोड्यूसर एग्जिस्टिंग लेबर की वेजेस बढ़ा रहा है, जो भी उसके पास लेबर पहले से ही काम पे लगी हुई है उसकी वेजेस अगर बढ़ा देते हैं तो प्रोड्यूसर के पास तो लिमिटेड बजट है, अब वो एम्प्लॉयमेंट थोड़ी कर पाएगा क्योंकि लिमिटेड बजट में चलना है, उसे भी अपने रिसोर्सेज देखने हैं। तो प्रोड्यूसर यहाँ पे अब एग्जिस्टिंग वेजेस की एग्जिस्टिंग वर्कर्स की वेजेस बढ़ा के एम्प्लॉयमेंट बिल्कुल नहीं कर पाएगा, तो वो लेबर की डिमांड करेगा ही नहीं क्योंकि उसके पास भी लिमिटेड बजट है। तो इसलिए प्रोड्यूसर डिमांड ही नहीं करेगा लेबर की। तो यहाँ पे जो पॉलिसी है वो इनइफेक्टिव हो गई कि गवर्नमेंट ने पॉलिसी लगाई थी कि प्राइसेस बढ़ाएंगे तो एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगी, पर यहाँ पे तो प्राइसेस बढ़ाए गए पर एम्प्लॉयमेंट में कोई फ़र्क ही नहीं आया, एम्प्लॉयमेंट बढ़े ही नहीं। तो यहाँ पे पॉलिसी क्या हो गई, इनइफेक्टिव हो गई, पॉलिसी का हमें कोई भी इफेक्ट दिखा ही नहीं मार्केट में। तो यहाँ पे पॉलिसी लगाने से गवर्नमेंट का ऑब्जेक्टिव था कि एम्प्लॉयमेंट बढ़ाना, पर यहाँ पे उसका उल्टा हो गया, एम्प्लॉयमेंट तो बिल्कुल ही नहीं बढ़ी, एम्प्लॉयमेंट स्टेबल रही क्योंकि लोगों ने प्रेडिक्ट कर ली पॉलिसी आने वाली है। तो यहाँ पे पॉलिसी इनइफेक्टिव हो जाती है, इसी को बोला जाता है policy ineffectiveness का केस। अब यहाँ पे Rational Expectation का मतलब तो ये सिंपली था कि पास्ट बेसिस पे हम प्रेडिक्ट कर रहे हैं प्लस करंट इंफॉर्मेशन लेके, पास्ट बेसिस पे और करंट इंफॉर्मेशन लेके हम प्रेडिक्ट कर रहे हैं। पर यहाँ पे जो policy ineffectiveness का केस था ये लुकास ने दिया था। अब ये policy ineffectiveness का केस लुकास ने कैसे दिया था, क्यों दिया था Rational Expectation के अंदर, हम ये नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। आज के वीडियो के लिए इतना ही। I hope आपको अच्छे से समझ आया हो। Thank you so much for watching. I will see you in my next video.